Hello and welcome to KRK Law Classes. मैं हूं काशिफ खान और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं muslim law के अंदर guardianship को। इस वीडियो में हम जानेंगे कि muslim law में guardianship कितने तरह की होती है, कब जो है guardianship माँ को दी जाती है बच्चे की, या कब जो है पिता को guardianship दी जाती है। साथ ही साथ हम जानेंगे उनके क्या राइट्स होते हैं, क्या ऑब्लिगेशंस होते हैं, और हम ये भी जानेंगे कि guardianship जो है कोर्ट किस किस ग्राउंड पे देता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि एक माइनर होता कौन है, क्योंकि guardianship जो है एक माइनर की ही दी जाती है। और एक बात यहाँ पे और जानने की ज़रूरी है कि guardianship का जो डिस्प्यूट muslim law में अराइज होता है या किसी भी पर्सनल लॉ में अराइज होता है, वो तब होता है जब दो पार्टी अलग रह रही हों, या तो डिवोर्स से अलग रह रही हों या फिर किसी और वजह से सेपरेट रह रही हों, तभी guardianship की जो क्वेश्चन होता है वो अराइज होता है कि बच्चा जो है वो किसके पास रहेगा। तो एज ऑफ मेजॉरिटी की बात करें तो जैसा कि हमने पिछली वीडियो में भी अपने अडॉप्शन वाले में बात की थी कि एज ऑफ मेजॉरिटी जो है वो muslim law में पंद्रह साल है, जिसको पुबर्टी कहा जाता है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ मैरिज, डावर और डिवोर्स में ही अप्लीकेबल होता है। बाकी सारी चीज़ों में जो है इंडियन मेजॉरिटी एक्ट जो 1875 का है वो अप्लाई होता है, जो कि कहता है 18 साल होनी चाहिए एज ऑफ मेजॉरिटी। अब दो तरह से जो है गार्जियन जो है बनने के लिए कोर्ट में अप्लाई कर सकता है कोई भी मुस्लिम, या तो वो अपने पर्सनल लॉ में अप्लाई करे के थ्रू अप्लाई करे, या तो फिर वो गार्जियन एंड वार्ड्स एक्ट जो है 1890 का उसके थ्रू अप्लाई करे। तो इन दोनों तरीकों में हम अब बात करेंगे पूरा कि guardianship जो है कैसे दी जाती है बच्चे की किसी भी पेरेंट्स को, और क्या-क्या सिचुएशन में guardianship दी जाती है, क्या-क्या टर्म्स एंड कंडीशन पे दी जाती है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि guardianship कितने तरह की होती है muslim law में। तो muslim law में तीन तरह की guardianship होती है। पहली होती है guardianship ऑफ मैरिज, जिसको हम hizanat भी कहते हैं, या एक तरह से कस्टडी का जो राइट होता है उसकी बात करता है ये। दूसरा है guardianship ऑफ प्रॉपर्टी, मतलब माइनर के पास अगर कोई प्रॉपर्टी रह गई है या माइनर की कोई प्रॉपर्टी ऑन करता है तो उसकी देखभाल के लिए जो गार्जियन अपॉइंट किया जाता है। और तीसरा है guardianship फॉर मैरिज, कि माइनर की शादी कराने के लिए जो है गार्जियन अपॉइंट होता है। सबसे पहले बात करें गार्जियन ऑफ पर्सन की, जिसको hizanat भी कहते हैं, तो उसमें जो राइट होता है वो फादर एंड फादर फादर का होता है, सुन्नी लॉ में भी और शिया लॉ में भी। ये जो है बच्चे के natural guardian हमेशा कंसिडर किए जाते हैं, लेकिन इनसे पहले जो कस्टडी का राइट होता है, जो कि hizanat का जो राइट है, वो कुछ टाइम पीरियड के लिए मदर के पास होता है, उनके बाद ही फादर और फादर के फादर को ट्रांसफ़र होगा। जैसे कि मदर का जो राइट है कस्टडी का, वो होता है सुन्नी लॉ में सात साल के लिए अगर बॉय है तो, और पंद्रह साल के लिए अगर गर्ल है तो। वहीं अगर शिया लॉ में देखें हम तो शिया लॉ में दो साल के लिए बॉय के लिए है और सात साल है गर्ल के लिए। अगर चाइल्ड इलिजिटिमेट है तो उसका हमेशा कस्टडी का राइट उसकी माँ के पास होगा, या कि या फिर मदर की जो रिलेटिव होंगी उनके पास होगा, उसके अलावा किसी के पास भी उसकी कस्टडी का राइट नहीं होगा।
हनफी लॉ जो है कुछ फीमेल की लिस्ट प्रोवाइड करता है कि इस सिचुएशन में अगर मदर फेल हो जाती है अपने बच्चे की कस्टडी रखने में, या फिर मदर जो है इनकेपेबल हो जाती है बच्चे की कस्टडी रखने में, तो वहाँ पर जो है इन फीमेल रिलेटिव को चाइल्ड की कस्टडी दे दी जाएगी। इसमें सबसे पहले नंबर पे आती है मदर मदर, मतलब नानी हो गई, या फिर नानी के नान माँ जो हो गई, या नानी की माँ की माँ हो गई, ये सारी चीज़ें मतलब हाउ हाई सोएवर उनके ऊपर जो भी जाएगा क्लास में वो। फिर उसके बाद फादर मदर, फिर उनकी क्लास में जो भी ऊपर जाएगा वो। फिर उसके बाद आता है फुल कंसनगाइन और यूटेरियन सिस्टर जो होंगी उस बच्चे की, और उसके बाद जो है आ, उनके जो डाउटर्स होंगे उनको जाएगा। फिर उसके बाद आता है मैटरनल और पटर्नल आंटी जो होती हैं उनको जाता है कस्टडी बच्चे की। अब बात करते हैं कुछ ऐसे ग्राउंड की जहां पे मदर का जो कस्टडी का राइट होता है वो टर्मिनेट हो सकता है, या जो फीमेल रिलेटिव है उनका जो कस्टडी का राइट है वो टर्मिनेट हो सकता है। तो उसको जाने से पहले कुछ यहाँ पे एक बात ध्यान में रखनी है कि मदर का जो कस्टडी का राइट है वो उस सिचुएशन में टर्मिनेट नहीं होगा जब उसको फादर की तरफ से डिवोर्स दिया जाएगा। और दूसरा ये भी कि अगर उसको ये यहाँ पे प्रूव कर दे कि वो नेग्लेक्ट करती थी अपने चाइल्ड को, ठीक है, कि भाई वो सही से उसको नहीं रखती थी या उसको मारती पीटती है जो भी, तो अगर वो प्रूफ कर देती है कोर्ट में कि भाई आफ्टर डाइवोर्स जो है वो एक रिस्पेक्टेबल लाइफ जी रही है और बच्चे की अच्छे तरह से केयर टेकर कर सकती है, तो वो राइट जो है उसके पास कंटिन्यू रहेगा अप टू सर्टेन ईयर, जो कि अभी हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया। अब यहाँ पे एक बात है, कुछ कुछ सिचुएशन में जो है उसका राइट जो है वो टर्मिनेट हो जाएगा। उसमें क्या क्या है, तो सबसे पहला है कि अगर वो इमोरल लाइफ कंटिन्यू कर रही है, जैसे कि उसने एडल्ट्री किया हो या वो प्रोस्टिट्यूट बन गई हो, या फिर उसके बाद अलग ग्राउंड है कि अगर उसने किसी ऐसे पर्सन से मैरिज कर लिया हो जो कि उसके प्रोहिबिटेड बच्चे के साथ प्रोहिबिटेड डिग्री में नहीं आता हो, ठीक है, बाई कंसेंगुनिटी। और यहाँ पे एक बात यहाँ पे ध्यान रखने की, ये जो ग्राउंड है वो ख़त्म हो सकता है या रिवाइव हो सकता है हम कह लें कि तब जब वो मैरिज जो है डिवोर्स या डेथ से जो है वो ख़त्म हो गई हो, डिसॉल्व हो गई हो। यहाँ पे कुछ और ग्राउंड भी हैं, जैसे कि अगर वो वाइफ जो है वो ऐसे जगह पे रह रही हो जो कि काफ़ी डिस्टेंस है फादर के रेसिडेंस से, ठीक है, और जिसमें फादर जो है बार बार बच्चे को आके देख नहीं सकता, विजिट नहीं कर सकता। उसके बाद अगर वो वाइफ जो है, जो मदर है, वो निगलेक्ट कर रही हो या इनकेपेबल हो प्रॉपर केयर करने की बच्चे की, तो इस सिचुएशन में भी जो है वो उसका जो कस्टडी का राइट है वो टर्मिनेट हो सकता है। तो यहाँ पे बहुत बात ध्यान रखने की है कि बच्चे का जो वेलफेयर है, बच्चे का जो इंटरेस्ट है, वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मदर के पास कस्टडी रहने देने के लिए। अब बात करते हैं जो सेकंड काइंड है वो है गार्जियन ऑफ द प्रॉपर्टी. तो अगर कोई माइनर बच्चा है, उसके पास कोई इमूवेबल या मूवेबल प्रॉपर्टी है, तो उसकी टेक केयर करने के लिए ज़रूरी है कि कोई एक बड़ा इंसान या कोई एक मेजर आदमी हो जो उसकी केयर करे। तो इस सिचुएशन में भी जो है वो लोगों को या जो कह लें हम अपॉइंट किया जाता है कोर्ट की तरफ से, या कुछ जो नेचुरल गार्जियन होते हैं वो जो है उसकी टेक केयर करते हैं। तो जैसे कि सबसे पहला जाता है legal guardian, जिसको डी ज्यूरे कहते हैं लॉ के टर्म में, और लीगल या natural guardian कहा जाता है। तो उसमें सबसे पहले हम बात करें तो मदर कभी भी जो है ये legal guardian के लिए इंटाइटल नहीं होती ऑफ माइनर प्रॉपर्टी। उसके लिए हमेशा जो है फादर और फादर फादर को ही कंसीडर किया जाता है एज ए legal guardian, ठीक है। लेकिन वो जो फादर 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 हैं और फादर के फादर हैं, मतलब उनके जो दादा हैं बच्चे के ग्रैंड फादर, वो जो है मदर को अपॉइंट कर सकते हैं बाय एग्जीक्यूशन, ठीक है। मतलब कि उन्होंने उनको testamentary guardian जो है अपॉइंट कर दिया, ठीक है, तो वो ये कर सकते हैं। अगर वो कर देते हैं तो वहाँ पे वो जो है उस प्रॉपर्टी की जो है के लिए जो है वो गार्जियन बन जाएगी उस बच्चे की, ठीक है। और यहाँ पे एक केस था सैयद शाह गुलाम गोश वर्सेस सैयद शाह अहमद, यही जो केस है इसमें कहा गया था कि mother is not entitled as a as of right to be legal guardian of the property of minor, ठीक है। माइनर के के प्रॉपर्टी का वो मतलब डायरेक्टली नहीं बन सकती, लेकिन एग्जीक्यूटर अगर अपॉइंट कर दे उसका फादर या फादर का फादर तो वहाँ पे वो बन सकती है। अब हम बात करते हैं जो guardian appointed by the court. तो guardian appointed by the court वही है कि अगर सपोज माँ नहीं है, फादर नहीं है, ग्रैंड फादर नहीं है, कोई भी रिलेटिव ऐसा नहीं है जो कि बच्चे का गार्जियन जो है लीगली बन सकता है, तो वहाँ पे जो है कोर्ट अपॉइंट करती है। या कभी कभी डिस्प्यूट होता है गार्जियन मदर और फादर में कि कौन उनका बच्चे का गार्जियन रहेगा, तो उस सिचुएशन में जो है वो कोर्ट जो है गार्जियन को अपॉइंट करती है। तो जब कोर्ट अपॉइंट करेगी तो कुछ चीज़ें हैं जिसको कंसीडर करेगी कोर्ट। सबसे पहला है कि वेलफेयर क्या है, बच्चे के फ़ायदे के लिए क्या होगा, बच्चे का वेलफेयर, बच्चे का फ्यूचर किसके साथ जाने पर अच्छा रहेगा। दूसरा है एज, बच्चे का क्या है, उम्र कितनी है बच्चे की, उसकी वो किस सेक्स से बिलोंग करता है। उसके बाद जो है उसका कैरेक्टर कैसा है, capacity of the propose guardian and his nearest of kinship to the minor, किस तरह का, का जो है कैपेसिटी है, मतलब अमीर है नहीं है, ठीक से वो संभाल पाएगा कि नहीं संभाल पाएगा, उससे क्या रिश्ता है बच्चे का वो देखा जाएगा। अगर बच्चे के जो माता पिता थे, उसके जो डिजीज पेरेंट थे, उनकी क्या विश थी कि किसके पास रहे बच्चे। मान लो उन्होंने कहा कि अगर हमारे मरने के बाद हमारा जो भाई है चचेरा या हमारे जो नाना हैं दादा हैं या कोई भी ऐसा रिलेटिव वो जो है बच्चे की गार्जियन बने और उनकी बच्चे की जो प्रॉपर्टी उसकी देख रेख करे, तो गार्जियन कोर्ट जो है उसको भी कंसीडर करेगा। इसके बाद जो है अगर बच्चा ज़्यादा ओल्ड है, मतलब काफ़ी अच्छा मेच्योर हो चुका है, तो बच्चे की जो इंटेलिजेंस प्रेफरेंस है, मतलब बच्चा किसके साथ रहना चाहता है वो भी जो है देखा जाएगा, कोर्ट वो भी देखेगी। और यहाँ पे एक बात हमेशा याद ध्यान रखने की, जब ऐसी सिचुएशन आएगी कोर्ट जो है बच्चे को अपॉइंट करेगी और वहाँ पे दो लॉ के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो रहा हो, गार्जियन एंड वार्ड्स एक्ट 1890 और पर्सनल लॉ में, तो हमेशा जो है वो पर्सनल लॉ को जो है मतलब उसको नीचे रखा जाएगा और गार्जियन एंड वार्ड्स एक्ट को जो है वो प्रेफरेंस दी जाएगी। ये जो केस में हेल्ड हुआ था उसका नाम था रफ़ीक वर्सेस श्रीमती बशीरन, ठीक है। ये केस का नाम याद रखिएगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आता है तीसरा जो है वो है de facto guardian. De facto guardian वो गार्जियन होता है जो खुद से ही अपॉइंट हो जाता है, एज ए गार्जियन बन जाता है। तो natural guardian में जैसे फादर और फादर्स फादर को छोड़ के जितने भी हैं वो सब डी फैक्टो गार्जियन कंसीडर किए जाते हैं। वो बच्चे के प्रॉपर्टी की देखरेख के लिए खुद से ही जो है अपने आप को आ, मतलब एज ए गार्जियन बना सकते हैं, अनलेस एंड अनटिल उनको जो है एग्जीक्यूटर के थ्रू मतलब टेस्टामेंट्री के थ्रू जो है उनको अपॉइंट ना किया जाए। इसके बाद जो बात करते हैं guardianship फॉर मैरिज, बच्चे की जो शादी के लिए जो मैरिज के लिए अपॉइंट किए जाते हैं गार्जियन जो होते हैं गार्जियन, उनकी हम बात करें तो वहाँ पे जो है वो सबसे पहले फादर और फादर के फादर को ही ग्रैंडफादर जैसे कि हम कह लें उनको ही कंसीडर किया जाता है। उसके बाद जो है ब्रदर और जो बाकी मेल रिलेशन है उनको कंसीडर किया जाता है फादर के साइड से। लेकिन जो शिया लॉ है वो कहता है सिर्फ फादर और उसके अगर फादर नहीं है तो कि उनके फादर के फादर को जो है वो कंसीडर किया जाएगा, उनके जितने भी अपर क्लास होंगे वही जो है मैरिज के लिए जो है गार्जियन हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान में रखने की है कि जैसे ही वो आ, किसी दूसरे धर्म में कन्वर्ट होते हैं वो ये राइट खो देते हैं, ठीक है। जैसे ही वो दूसरे धर्म में कन्वर्ट होंगे वो उनका ये राइट खत्म हो जाएगा और जो भी उसके बाद होंगे वो उनको जैसे वो राइट ट्रांसफर हो जाएगा। इसमें एक केस है इमाम बंदी वर्सेस मुस्तदी, इसका जो केस है इसमें कहा गया था कि mother is not mother is entitled only for the custody of a person of a minor child up to certain age according to the sex of the child, but she is not a natural guardian, वो natural guardian नहीं है। और फादर ही जो है वो एक natural guardian होता है, अगर वो डेथ हो जाता है तो वो एग्जीक्यूट करके एग्जीक्यूटर अपॉइंट कर सकता है जो है माँ को, ठीक है, या किसी और भी थर्ड पर्सन को जो कि उसका legal guardian कंसीडर किया जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने guardianship under muslim law को डिस्कस किया है। आई होप आपको ये टॉपिक अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल जो है हम अपने Instagram के जो ग्रुप है उस पर अपलोड कर देंगे और इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आराम से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, कीप रीडिंग।